नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। सभी को राम राम। दोस्तों आज का जो टॉपिक रहने वाला है वो Rajasthan GK महासंगम दोस्तों शुरू हो चुका, आप सभी को पता है। कैसे मैं आपको तैयारी करने वाला हूँ, आपने कितनी बार पढ़ा है या नहीं पढ़ा, लेकिन आज भी अगर आप शुरुआत करते हो तो बहुत अच्छा स्कोर दोस्तों आप कर पाओगे। आपका रिवीजन एक बार फिर से दोस्तों हो जाएगा। बहुत अच्छे क्वेश्चंस मैं आपके सामने प्रेजेंट करूँगा, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग अगर देखें हम तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। 99% क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। तो लाइक कर दें वीडियो को, काफ़ी इफेक्टिव होने वाली है। शेयर कर दें और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, क्योंकि लगातार आपको क्लास यहाँ देखने को मिलती रहेंगी। हिंदी की कंप्लीट हो चुकी हैं, एक दो क्लासेज हैं वो हो जाएंगी। राजस्थान जी की शुरू हो गई, इसके बाद में आपका इंग्लिश का जो मैटर है वो भी हम करवा देंगे, उसकी चिंता आप ना करें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और अभी तक फॉलो नहीं किया तो आप Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। मुझसे कोई भी पर्सनल डाउट अगर पूछना चाहते हैं तो डीएम कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया गया है। आज की क्लास की पीडीएफ दोस्तों मिल जाएगी आपको Telegram चैनल पर, math sknayak नाम से सर्च कर सकते हैं, लेकिन इसका लिंक भी दोस्तों नीचे दिया गया है। बाकी आप Twitter पे फॉलो कर सकते हैं और Facebook पे भी कर सकते हैं। <clears throat> चलिए पहला प्रश्न कि 17 जुलाई 1946 को 17 जुलाई 1946 को किस राज्य में बीरबल दिवस मनाया गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार रिपीट। बीरबल दिवस किससे संबंधित है बताओ दोस्तों। बहुत अच्छा प्रश्न है और उम्मीद करता हूँ ये आपको आता भी होगा। पिछली कई भर्ती परीक्षाओं में ये प्रश्न आया भी हुआ है और कुछ ऐसे ही प्रश्न मैंने लिए हैं कि पिछली भर्ती परीक्षाओं में आए हुए हैं और कुछ आने वाले हैं। तो इसका उत्तर दोस्तों सभी को पता होगा, बीकानेर, ठीक है। तो पीडीएफ आपको चाहिए तो मिल जाएगी, ठीक है, पीडीएफ मिल जाएगी Telegram चैनल पे, उसकी चिंता ना करें आप, एक बार अच्छे से क्लास को देख लें। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, किस प्रजामण्डल आंदोलन के तहत कृष्ण दिवस, कृष्ण प्रजामण्डल आंदोलन के तहत कृष्ण दिवस मनाया गया दोस्तों बताइए। तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा कोटा, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन ही अगर आप लगा के चले जाते हो ना दोस्तों तो आपका 80 से 90% स्कोर अच्छे से हो जाएगा वहाँ पर, क्योंकि मैंने कुछ इस तरीके से ऑर्गेनाइज किया इन क्वेश्चंस को, ठीक है। अगला देखिए, 1938 में स्थापित मेवाड़ प्रजामण्डल का प्रथम अध्यक्ष कौन था? मेवाड़ प्रजामण्डल का प्रथम अध्यक्ष कौन था दोस्तों बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर बलवंत सिंह मेहता, एक नंबर ऑप्शन दोस्तों हो जाएगा बलवंत सिंह मेहता। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, डूंगरपुर प्रजामण्डल की स्थापना किसने की थी बताओ दोस्तों। डूंगरपुर प्रजामण्डल की स्थापना किसने की थी? तो I think सभी को इसका उत्तर मालूम होगा। मोटे तौर पे क्वेश्चन है ये भोगीलाल पांड्या, यानी 3 नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान को किस रियासत, राजस्थान की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा है? जितने क्वेश्चन आज होंगे ना वो सारे के सारे महत्वपूर्ण, एक ऐसा क्वेश्चन कोई सा भी नहीं होगा जो महत्वपूर्ण है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। विश्व का आठवां आश्चर्य कहा गया है, किसे कहा गया है दोस्तों बताइए? जैसलमेर को। किसे कहा गया है? जैसलमेर को। इस द करेक्ट आंसर हो जाएगा पांचवें का। चलिए, जैसलमेर रियासत के इतिहास में पहली बार जवाहर दिवस कब मनाया गया? जैसलमेर रियासत के इतिहास में पहली बार जवाहर दिवस कब मनाया गया दोस्तों? उत्तर दीजिएगा। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका सही हो जाएगा, सोलह नवंबर उन्नीस सौ तीस को। ठीक है, सोलह नवंबर उन्नीस सौ तीस is the correct answer दोस्तों हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाड़ौती प्रजामण्डल की स्थापना किस अध्यक्षता में की गई थी? हाड़ौती प्रजामण्डल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में दोस्तों की गई थी? बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने है, क्या उत्तर होगा इसका? कमेंट में फटाफट उत्तर दीजिएगा। हाड़ौती प्रजामण्डल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में? तो उत्तर नंबर फोर हो जाएगा, हाजी फैज मोहब्बत। ठीक है, अगला, महाराजा गंगा सिंह ने किस क्रांतिकारी के बीकानेर आगमन पर प्रतिबंध लगाया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। महाराजा गंगा सिंह ने किस क्रांतिकारी के बीकानेर आगमन पर प्रतिबंध लगा दिया था? तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा प्रताप सिंह बाराठ। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, लाइक कर दें, काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, लाइक करें, जितने बच्चे देख रहे हैं क्लास को लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा और शेयर मार दें एक बार, जल्दी से शेयर मार दें। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> अगला क्वेश्चन, प्रजामण्डल आंदोलन के दौरान जोधपुर जेल में अव्यवस्था और अन्याय के विरुद्ध भूख हड़ताल करने के कारण स्वास्थ्य खराब हो गया। तो 19 जून 1942 को, 19 जून 1942 को किस स्वतंत्रता सेनानी की मृत्यु दोस्तों हो गई थी? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, उत्तर दीजिएगा फटाफट कमेंट में आंसर दीजिए, देखते हैं किसका सही होता है। तीन नंबर ऑप्शन दोस्तों सही होगा, बाल मुकुंद बिसा। क्या होगा? बाल मुकुंद बिसा। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, लाइक करें, साथ साथ लाइक भी करते रहे, नहीं किया जिन्होंने। अगला क्वेश्चन, जयपुर प्रजामण्डल की स्थापना कब की गई? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है यार, इसका उत्तर मालूम होगा आपको आई थिंक उन्नीस सौ इकतीस में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
मेवाड़ प्रजामण्डल आंदोलन से संबंधित महिला कौन है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। मेवाड़ प्रजामण्डल आंदोलन से संबंधित महिला, देखते हैं कौन उत्तर इसका देता है। कमेंट में फटाफट उत्तर दीजिएगा। मेवाड़ प्रजामण्डल आंदोलन से संबंधित महिला बतानी, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन होगा, नारायणी देवी वर्मा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कोटा प्रजामण्डल की स्थापना कब हुई? कोटा प्रजामण्डल की स्थापना कब हुई बताइए दोस्तों। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो दो नंबर सही हो जाएगा उन्नीस सौ उनचालीस, नाइनटीन थर्टी नाइन के अंदर। सन भी पूछे जाएंगे, ध्यान करना, एक तो पूछा ही जाएगा पक्का। जैसलमेर प्रजामण्डल की स्थापना की गई, कहाँ पर की गई बताओ? जैसलमेर प्रजामण्डल की मुंबई में, कोलकाता में, जयपुर में, जोधपुर में, कहाँ की गई? जयपुर प्रजा सॉरी जैसलमेर प्रजामण्डल की तो जोधपुर में दोस्तों की गई थी। ठीक है, आगे बढ़िए। सागरमल गोपा को जैसलमेर में जिंदा कब जलाया गया? यानी सागरमल गोपा उसे जैसलमेर के अंदर जिंदा जला दिया गया। तो ये प्रश्न बन सकता है कि कहाँ जलाया गया जिंदा? जैसलमेर में। एक प्रश्न तो प्रश्न से ही बन जाएगा। दूसरा सन आपसे पूछ ले तो क्या हुआ? तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस को, तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस। ठीक है, जयपुर प्रजामण्डल की स्थापना किसने की? जयपुर प्रजामण्डल की स्थापना किसने की? कपूरचंद पाटनी ने की थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ उन्नीस में राजस्थान सेवा संघ स्थापना कहाँ हुई? उन्नीस सौ उन्नीस में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कहाँ पे हुई? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। एक नंबर उत्तर सही करें, वृद्धा में हुई थी, वर्धा में। ठीक है, अगला, भोगीलाल पांड्या की अध्यक्षता में किस प्रजामण्डल की स्थापना हुई? अब इससे रिलेटेड एक प्रश्न आया था पीछे, I think मेरे हिसाब से अगर आप ध्यान से क्लास को देखा तो इसका उत्तर एक नंबर हो जाएगा डूंगरपुर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही प्यारे क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ। अगर इन क्वेश्चंस को लगा दोगे ना तो प्रजामण्डल आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि प्रश्न यहाँ से बन जाएगा। बीकानेर प्रजामण्डल की स्थापना की थी किसने की? गंगा सिंह ने, वकील रघुवीर दयाल ने, मेघाराम वैद ने, गोपीलाल यादव ने। क्या होगा अठारहवें का उत्तर? तीन नंबर सही करेंगे, मेघाराम वैद ने। ठीक है, मेघाराम होगा यहाँ पर, मात्रा नहीं लगाई। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
जमनालाल बजाज चरखा संघ की स्थापना कहाँ की गई? जमनालाल बजाज ने चरखा संघ की स्थापना कहाँ की थी? बताओ दोस्तों, कहाँ की थी जमनालाल बजाज ने? छब्बीस सॉरी उन्नीसवें का उत्तर क्या होगा? जयपुर। कहाँ की थी? जयपुर में। आगे चलते हैं। नैनू राम किस आंदोलन से संबंधित थे? नैनू राम किस आंदोलन से संबंधित थे? तो उत्तर हो जाएगा आपका बूंदी से। किससे? बूंदी से। अगला, नवीन राजस्थान के प्रकाशक थे। इक्कीसवें का क्या होगा? नवीन राजस्थान के प्रकाशक विजय सिंह पथिक। ठीक है, क्या होगा? विजय सिंह पथिक। चलिए अगला, जैसलमेर में गुंडा राज नामक पुस्तक के लेखक कौन है भैया? I think सबको पता होगा क्योंकि मैंने पीछे टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन डाला था। तो सागरमल गोपा हो जाएगा इसका उत्तर। क्या हो जाएगा? सागरमल गोपा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बूंदी में जन चेतना जागृति की जागृति की किसान आंदोलन से हुई। अच्छा, शुरुआत लिखना था, बूंदी में जन चेतना जागृति की शुरुआत किस किसान आंदोलन से हुई थी, ये बताना आपको। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गहराई का प्रश्न है। तो इसका उत्तर हो जाएगा बर्ड किसान आंदोलन। क्या होगा? बर्ड किसान आंदोलन। चलिए, बिजोली आंदोलन में भाग लेने के कारण किसको उदयपुर राज्य से निष्कासित कर दिया गया था? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। बिजोली आंदोलन में भाग लेने के कारण किसको उदयपुर राज्य से निष्कासित कर दिया गया था? चौबीसवें का उत्तर बताओ दोस्तों, क्या होगा? माणिक्यलाल वर्मा को। किसको? माणिक्यलाल वर्मा को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मारवाड़ हितकारिणी सभा की स्थापना किसने की? मारवाड़ हितकारिणी सभा की स्थापना किसने की? तो चांदमल सुराणा ने। किसने की? चांदमल ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। झंडा विवाद और चना निकासी विवाद किससे संबंधित है दोस्तों बताओ? झंडा विवाद और चना निकासी विवाद किससे संबंधित है? बहुत ही प्यारा प्रश्न है, कई बार आ चुका है ये। ये होगा बीकानेर से संबंधित। किससे होगा? बीकानेर से संबंधित होगा। चलिए अब आता है डाबड़ा कांड कब हुआ? डाबड़ा कांड कांड कब हुआ? बहुत अच्छा प्यारा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। तो एक नंबर उत्तर सही करें, तेरह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस। ठीक है, चलिए ये भी बहुत अच्छा है। तासीमो कांड किस प्रजामंडल से संबंधित है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। तासीमो अब आपसे पूछे कि तासीमो कांड क्या चीज़ है, पहले तो इसका उत्तर बताओ कि क्या होगा, तासीमो कांड किस प्रजामंडल से संबंधित है? तो उत्तर होगा दोस्तों धौलपुर। क्या होगा? धौलपुर हो जाएगा। दोस्तों नवंबर 1946 में, कब? नवंबर 1946, ध्यान रखना, इससे रिलेटेड एक बात बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है। नवंबर 1946 को तासीमो गांव में, ये गांव का नाम है तासीमो, ठीक है, धौलपुर प्रजामंडल में अधिवेशन हुआ था इस गांव में। धौलपुर प्रजामंडल अधिवेशन के अंदर इस गांव में अधिवेशन किया गया, जिसमें उत्तरदायी शासन की मांग कर रहे थे दोस्तों। किसकी कर रहे थे? उत्तरदायी शासन की। लेकिन राज्य पुलिस ने क्या कर दिया, नरसंहारता दिखाई थी। तो तभी से इस गांव के नाम से इसे दोस्तों तासीमो कांड कहते हैं। सन पूछे तो नवंबर 1946, ठीक है। अगला, राजस्थान का अंडमान निकोबार कौन सा प्रजामंडल कहलाता है? जैसलमेर। क्यों कहलाता है दोस्तों? क्योंकि दूरस्थ रेगिस्तान में दोस्तों स्थित जैसलमेर आवागमन में दुर्गम और कठिन मार्ग थे, आबादी की विरलता थी, प्रजामंडल आंदोलन से अप्रभावित रहने के कारण हम इसे राजस्थान का अंडमान निकोबार कहते हैं। यानी काफ़ी दूर था और ये आंदोलन से प्रभावित भी, प्रभावित भी नहीं था दोस्तों, ठीक है। दुर्गम कठिन मार्ग थे, इस वजह से राजस्थान का अंडमान निकोबार इसे कहा गया जैसलमेर को। अंतिम प्रश्न दोस्तों, टॉप थर्टी क्वेश्चंस लिए थे मैंने। डूंगरपुर में आदिवासी छात्रावास की स्थापना किसने की थी? तो डूंगरपुर के अंदर आदिवासी छात्रावास की स्थापना किसने की थी? भोगीलाल पांड्या ने। किसने की थी? भोगीलाल पांड्या ने। तो ये थे दोस्तों टॉप थर्टी क्वेश्चन, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। लगभग यहाँ से प्रश्न ही देखने को मिलेगा आपको। तो उम्मीद करता हूँ क्लास काफ़ी अच्छी रहेगी, तो लाइक कर दे। और आंसर की भी मैंने पीडीएफ में डाल दी है, ये आपको मिल जाएगी मेरे Telegram चैनल पे, अभी जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। और फॉलो नहीं किया है, कोई भी डाउट अगर आपको आता है तो कोई भी कमेंट या डीएम करके पूछ सकते हैं। बाकी पीडीएफ आपको इस पर मिल जाएगी, बाकी फॉलो आपकी जिम्मेदारी है, आप कर सकते हैं अगर आप चलाते हैं तो, ठीक है। तो कैसे रही आज की क्लास बताइए ज़रूर कमेंट करके। सारे क्वेश्चन बेहद ही इंपॉर्टेंट थे दोस्तों, लगभग वे क्वेश्चंस थे जो एग्जाम में हर बार एग्जाम में आते हैं। तो कल एक नए टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होती है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसमें कंजूसी ना करें। देखो आप लाइक नहीं करते हो, शेयर नहीं करते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो, इसमें आपका एक पैसा नहीं लगता, इसके बदले आपको कितना कुछ हम कंटेंट दे रहे हैं, तो उसमें कंजूसी ना करें। चलिए मिलते हैं इसी के साथ। जय हिंद, जय भारत।